फ्रेंड्स, तो कैसे आप सब बढ़िया होंगे, उम्मीद करते हैं कि आप और आपका परिवार पूरी तरीके से स्वस्थ होगा। तो हम स्वस्थ नहीं थे, इस वजह से क्लासेस लेट आए थे, लेकिन अब थोड़ा सा सही हो गए हैं, रिकवर हुए हैं, तो पंद्रह दिन के बाद आए हैं, तो तेज़ी से पढ़ाने की कोशिश करेंगे। बस माँ सोच से अपील है कि बीमार नहीं करना, ठीक। ये आँखों में इतना प्रॉब्लम हो गया था कि यहाँ पर खड़ा होना मुश्किल था, देखो चश्मा भी लग जाएगा कुछ दिनों में। तो वो प्रॉब्लम तो हमने ख़त्म कर दी, रेस्ट भी हो गया, अब अच्छा खासा, अब तो सोया जाता भी नहीं है। तो हम लोग वापस, मतलब खासकर हम बैक किए हैं, टीम तो काम कर रही थी। यहाँ पे Fluorescence Microscope की बात कर लेते हैं कि भैया Fluorescence Microscope क्या है। इसके पहले हमने चार माइक्रोस्कोप के बारे में बता दिया था, ये मेरा लास्ट माइक्रोस्कोप है। इसके बाद हमको ओवा, मतलब हमको स्पेशली दो तीन माइक्रोवेव पढ़ने हैं, दो तीन तीन चीज़ें पढ़नी है, हम उसको देख लेंगे। हमारा ये टॉपिक यानी पहला यूनिट हमारा खत्म हो जाएगा, जो हमारे पास लैब के इंस्ट्रूमेंटल वाला पार्ट था उनके बारे में। तो चलते हैं यहाँ पे Fluorescence Microscope को डिटेल कर लेते हैं कि कैसे हमारे अदर माइक्रोस्कोप से कितना अलग होता है एंड इसके स्ट्रक्चर्स क्या हैं, वर्किंग प्लेस क्या है, पार्ट्स क्या हैं एंड इसके एडवांटेज क्या हैं एंड इसके एप्लीकेशंस क्या हैं, सबको ध्यान से देखेंगे। पहले डील करते हैं इंट्रोडक्शन के बारे में, तो बने रहिए वीडियो के लास्ट तक। यदि आपको इंग्लिश में नोट्स चाहिए तो मैंने इंग्लिश में नोट्स पहले ही अपने ऐप के ऊपर दे दिया है। यदि आप हिंदी बनाना चाहते हो तो मेरे साथ बने रहिए इस वीडियो के लास्ट तक, ताकि मैं हिंदी में आपको मिक्स लैंग्वेज जो भी आप लिखना चाहते हो उसको मैं सिखा सकूं। तो चलते हैं, यहाँ पे हम लोग दोनों मिलकर सीखेंगे। ऐसे कुछ पॉइंट्स हैं जो हमको ग्रेजुएशन में नहीं पढ़ाए गए थे, जब हमने पीपीटी बना रहा था तो वहाँ पे हमको भी कुछ पॉइंट्स ऐसे मिले जो हमारे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट था, तो आपके लिए भी मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा। बने रहिएगा लास्ट तक। यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं परिचय की। किसकी बात करेंगे? परिचय की। परिचय में क्या देखना है स्टूडेंट की जो हमारे पास Fluorescence Microscope है, एक प्रकार का हमारे पास जो ऑप्टिकल और क्या होता है, ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप होता है, जस्ट लाइक ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप के जैसा ही होता है, लेकिन दोनों में एक अंतर, सबसे बड़ी अंतर ये होता है कि हमारे पास जो हमारे ऑप्टिकल थे या फिर इलेक्ट्रॉन थे, खासकर ऑप्टिकल की बात करें, ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप था वो केवल छोटे छोटे पदार्थों के बारे में, यानी छोटे छोटे जो हमारे सैंपल थे, बायोलॉजिकली सैंपल थे, उनको चेकआउट करने के लिए किया जाता था। लेकिन हमारे पास जो Fluorescence Microscope होता है, एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि Fluorescence Microscope का जो अध्ययन मतलब स्टडी या फिर कह सकते हो यहाँ पे एप्लीकेशन होता है, वो डायरेक्टली हमारे पास काम करता है हमारे कार्बनिक और अकार्बनिक कंपाउंड्स के ऊपर, यानी organic and non organic compounds जो हैं या इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं, उनके अध्ययन के लिए हम लोग Fluorescence Microscope का यूज करते हैं। ध्यान समझना कि जो Fluorescence Microscope का यूजिंग है वो केवल केवल हमारे पास हमारे किसी भी आ, कह सकते हो कि बायोलॉजिकली प्रोसेस के लिए तो है, लेकिन वहाँ पे कार्बनिक यानी ऑर्गेनिक एंड जो इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं उनको चेकआउट करने के लिए लगाया जा रहा है, बाकी किसी के लिए यूज नहीं होता है। ये चीज़ ध्यान दीजिएगा। देखो बोल रहा है कि यहाँ पे यूज ऑफ फ्लोरोसेंस, जो हमको फ्लोरोसेंस यूज होता है वो हम लोग या फास्फोफ्लोरेसेंस की बात कर रहा है, क्या फास्फोरेंस सेंस की बात कर रहा है। ये हमारे पास किसके एडिशन वैल्यू होता है। यहाँ पे हम लोग देखें तो किसके बारे में स्टडी प्रॉपर्टीज होती है, ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक सबस्टेंस में। करता क्या है स्टूडेंट्स, ये एडिशनल to reflection and observations. तो मतलब ये दो ही काम पे के ऊपर काम करेगा। किस पे काम करेगा? ये हमारे पास प्रतिबिंब को बनाएगा या फिर अवशोषण के बजाय, क्या अवशोषण के बजाय, मतलब यहाँ पे एक चीज ध्यान देना, यहाँ पे एब्जॉर्वेशन की कोई एक्टिविटी नहीं होती और यहाँ पे रिफर जो हमारे पास प्रतिबिंब बनने की एक्टिविटी होती है, यहाँ पे कोई एक्टिविटी ऐसी नहीं होती, केवल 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 यहाँ पे क्या होता है, फ्लोरोसेंस और जो हमारे पास फास्फोरेसेंस होते हैं, क्या फास्फोरेसेंस होते हैं, उनका यूज किया जाता है। तो एक लाइन आपको डिटेल करना चाहूँ फर्स्ट टॉपिक से लेके, तो आप इतना लिखिएगा कि हमारे पास हमारा जो Fluorescence Microscope है वो जस्ट लाइक लाइट माइक्रोस्कोप जैसा होता है, लेकिन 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 जो इसका यूज होता है वो हम लोग केवल अकार्बनिक और कार्बनिक, इनऑर्गेनिक और नॉन ऑर्गेनिक या कह सकते हो इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को स्टडी करने के लिए किए करते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, कोई प्रतिबिंब नहीं बनता, किसी भी रिफ्लेक्शन की एक्टिविटी नहीं होगी और कोई भी एब्जॉर्वेशन कंप्लीट नहीं होता, यानी एब्जॉर्वेशन की एक्टिविटी यहाँ पे नहीं होती। लेकिन इसके बजाय यहाँ पे क्या किया जाता है, यहाँ पे फ्लोरोसेंस का यूज करते हैं और इसके साथ साथ हम लोग फास्फोरेसेंस जो होता है, तो फास्फोरेसेंस आपको बोल रहा होगा कि फ्लोरोसेंस यूज करते हैं किसको, यहाँ पे देखो कह रहा ना एक सिंपल तरीके से कि ये यूज करते हैं फ्लोरोसेंस एंड फास्फोरेसेंस जो होता है उसको यूज करते हैं। एक चीज ध्यान दीजिएगा ना, तो प्रोसेस में किसको यूज करते हैं, यहाँ पे फ्लोरोसेंस एंड फास्फोरेसेंस को यूज किया जाता है। किसके लिए यूज करते हैं, इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के स्टडी के लिए। बात करते हैं दूसरे नंबर की। दूसरे नंबर में कह रहा है कि जो हमारे पास फ्लोरोसेंस होता है, क्या होता है, जो हमारे पास फ्लोरोसेंस होता है, फ्लोरोसेंस एक पदार्थ होता है, एक पदार्थ मतलब एक कंपाउंड्स है जो एक लाइट को प्रोड्यूस करता है, बराबर बाहर की ओर निकालता है। तो यहाँ पे एक चीज ध्यान दीजिएगा कि हमारे पास इमल्सन करता है, fluorescence is the emulsion of the light by a substance, मतलब एक सबस्टांस के द्वारा ये लाइट को लगातार बाहर निकालता रहता है, उत्सर्जन करता रहता है। और जो ये उत्सर्जन करता है वो स्पेशली जो अन्य वैद्युत चुंबकीय पदार्थ होते हैं या वैद्युत चुंबकीय विकिरणें होती हैं उसको अवशोषित कर लेता है। यहाँ पे बोल रहा होगा कि एब्जॉर्ब करता है, देखो बोल रहा है एज एब्जॉर्ब लाइट और अदर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस, मतलब और ये क्या करेगा कि जहां पे इनको लगाया जाता है, ये ऐसे फ्लोरोसेंस लाइट्स होते हैं, ये ऐसे लाइट को प्रोड्यूस करते हैं बाहर के सबस्टांस के द्वारा जो अदर लाइट और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो रेडिएशंस होते हैं उसको क्या कर लेते हैं, अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेते हैं। क्या करते हैं, अपने अंदर एब्जॉर्ब करते हैं। एक बार क्वेश्चन आया था, हम लोग जब सी एस आर नेट या फिर एम एस सी एग्जाम देने जाएंगे तो वहां पे क्वेश्चन पूछेगा आपको कि बताओ भैया कि जो हमारे पास फ्लोरोसेंस होता है वो किस प्रकार के लाइट को एब्जॉर्ब करता है। तो आपको याद होना चाहिए कि वो हमारे पास जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस होते हैं, जो अदर लाइट खासकर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस को एब्जॉर्ब करने की एक्टिविटी रखता है। तो यहाँ पे आप आईएमपी इसको कर लीजिएगा, कोई दिक्कत आपको नहीं होना चाहिए, नोट कर लीजिएगा। और ये क्या करता है, जो फ्लोरोसेंस होता है वो एक, एक प्रकार की लाइट को प्रोड्यूस करता है, इमिशंस यानी लाइट को प्रोड्यूस करता है किसी सबस्टांस के द्वारा, यानी सबस्टांस ऐसा होगा जो कहीं ना कहीं लाइट को बाहर की ओर निकालता रहेगा। ये चीज़ ध्यान दीजिएगा। और इसी एक्टिविटी में हम लोग आगे चले तो यहाँ पे क्या होता है कि हमारे पास जो हमारे पास फास्ट, अ, हमने देखा फ्लोरोसेंस के बारे में, अब बात करते हैं यहाँ पे फास्फोरेसेंस जो है एक प्रकार की, ये भी क्या है, स्पेशल टाइप का, क्या है, स्पेशल टाइप का फोटो, क्या कहते हैं इसको, इसको कहते हैं photo illumination, photo illumination related of phosphorescence है। तो इसका मतलब ये है कि जो हमारे पास फास्फोरेसेंस होता है, क्या जो फास्फोरेसेंस होता है ये यह भी एक प्रकार के फ्लोरोसेंस की भांति काम करता है, ये भी एक प्रकार की लाइट को प्रोड्यूस करेगा बाहर की ओर, ठीक। और ये भी अदर टाइप्स के लाइट्स एंड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो रेडिएशंस होते हैं उनको भी क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है। ये चीज आप ध्यान दीजिएगा। अब अगले नंबर थर्ड में कह रहा हूं, unlike, unlike fluorescence a phosphorescence material does not, does not, यहाँ पे इंटर, देखो ये चीज ना, सॉरी, यहाँ पे क्या कह रहा है, कह रहा है कि जो हमारे पास फ्लोरोसेंस और फास्फोरेसेंस मटेरियल होते हैं, ये दोनों हमारे पास कैसे हैं, लाइट को प्रोड्यूस करने वाले मटेरियल हैं। तो एक चीज ध्यान दीजिएगा कि हमारे पास जो फ्लोरोसेंस मटेरियल है, क्या फ्लोरोसेंस मटेरियल है, उसके जो विपरीत है वो फास्फोरेसेंस मटेरियल होता है, जो क्या करता है, ये वाला तो तुरंत कुछ देर काम का बाद काम करता है, लेकिन जो फास्फोरेसेंस होता है, फास्फोरेसेंट मटेरियल होता है, वो किसी भी विकिरण को तुरंत ही उत्सर्जित नहीं करता है, यानी ये थोड़ा सा लेट काम करेगा, थोड़ा बाद में काम करता है और जिसे वो अवशोषित करता है। मतलब ये कहने का है कि ये सब ऐसे मटेरियल होते हैं, री एमिट करने का पावर इनमें कम होता है। री एमिट का मतलब होता है जैसे चंद्रमा है, चंद्रमा ने क्या किया कि सन से एनर्जी लिया, यानी सन से लाइट को एब्जॉर्ब किया, एब्जॉर्ब करने के बाद शाम को रात को उन्होंने दे दिया, ठीक, क्या किया, रात को उन्होंने दे दिया। आपको लगता है कि चंद्रमा 10 दिन, सूर्य 10 दिन 20 दिन ना निकले तो क्या होगा? निकले तो है भाई, बदली चंद्रमा की दूरी है। यदि मान ले कि सूर्य को हम 10 दिन छुपा दें और चंद्रमा को लाइट ना मिले तो लाइट हमारा चंद्रमा क्या होगा, डिस्चार्ज हो जाएगा। ऐसा हो सकता है, लेकिन ऐसा तो कभी हुआ नहीं है। लेकिन यहाँ पे कहने का मतलब है कि जो हमारे पास फ्लोरोसेंस मटेरियल होते हैं या फास्फोरेसेंट मटेरियल होते हैं, ये किसी भी लाइट को इमीडिएटली क्या करते हैं, री एमिट नहीं करते हैं। क्या यहाँ पे material does not immediately re-emit the radiation it absorb, यानी जो भी वो लाइट अपने अंदर रखते हैं वो कुछ टाइम तक ही रख, मतलब कुछ टाइम रखेंगे, ऐसा नहीं कि तुरंत एब्जॉर्ब किए और कुछ समय बाद वो लाइट को इमिट कर देंगे, ऐसा नहीं होता है। इनमें री इमिट की जो कैपेसिटी होती है वो काफ़ी कम होती है, मतलब जिसको चमक बोलते हैं। जैसे जैसे जस्ट लाइक आपके सामने शीशा खड़ा हो, शीशा कोई है, कांच है, उसमें आप अपने आ, दर्पण है उसमें अपने फेस को देख रहे हो, ठीक। अब उसमें फेस को देख रहे हो तो अब फेस क्या कर रहा है, तुरंत लाइट को एब्जॉर्ब कर रहा है, आपके लाइट को वहां पे गया और रिफ्लेक्ट कर दिया। एब्जॉर्ब यदि कर लेता और आपको कुछ दिखाई नहीं देता, लंबे समय तक दिखाई नहीं देता, तो काफ़ी दिक्कत हो सकती थी। लेकिन यहाँ पे वही काम है कि ये जो पूरा मटेरियल होगा, हम बताएंगे अभी इसके बारे में। यहाँ पे फास्फोरेंस जो फ्लोरोसेंस एंड यहाँ पे फास्फोरेसेंट हैं, ये मटेरियल हमारे पास इमीडिएटली लाइट को रीमिट नहीं करती हैं। तो बहुत बढ़िया चीज़ है स्टूडेंट, इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि ये मटेरियल जो होते हैं ये लाइट को इमिट नहीं करते, री इमिट नहीं करते हैं, एब्जॉर्ब कर लेंगे लेकिन देंगे नहीं। वो कहते हैं नहीं, बात को पचा लेना, वही काम यहाँ भी है कि ये लाइट को पचा लेते हैं, देते नहीं हैं। उसके बाद हम आगे बढ़े तो हमारे पास नंबर फोर में क्या कह रहा है, कह रहा है कि जो फ्लोरोसेंट मटेरियल है, क्या जो फ्लोरोसेंट मटेरियल है या Fluorescence Microscope है, वो बीसवीं सदी की सबसे अच्छी आ, कह सकते हो खोज में से, डिस्कवरी में से एक है, ठीक। अब इसके बाद यहाँ पे देखा जाता है कि इनकी जो डिस्कवर्ड थी वो डिजर्विंग मटेरियल था, वो हमारे पास यहाँ पे देखो, हमारे पास कह रहा है अगस्त, अगस्त बाई अगस्त, अगस्त कोलिकर, कोलिकर की बात करते हैं, ये अगस्त, इनको कोलिकर कहते हैं या कोहलर कह सकते हो। अगस्त कोहलर नाम के साइंटिस्ट थे, एंड इसके साथ कार्ल हमारे पास क्या है, रिचॉर्ट हैं, क्या है, कॉल रिचॉर्ट हैं, एंड उसके साथ साथ हमारे पास और एक लोग आ जाएंगे, तीन लोग सही ना, हाँ, यहाँ पे August Kohlrausch and Karl Richard and इसके बाद हमारे पास हेनरिक, क्या हेनिकर लेहमेन। तो हेनिकर या हेनरिच लेहमेन जो थे, ये तीन साइंटिस्ट ऐसे थे, ठीक। इन्होंने आपस में मिलने के बाद, क्या इन्होंने आपस में मिलने के बाद इस फ्लोरेसेंस मटेरियल को कहीं ना कहीं बनाने की कोशिश किए थे। तो भैया याद रख लेना, हमको देखो ये याद नहीं रहता इसलिए भूल जाता हूँ इसको। तो अगस्त कोहलर इन ये हैं, कॉल रिचॉर्ट हैं, ठीक, क्या है कॉल, दूसरे नंबर पे कॉल रिचॉर्ट, इनकी अहम भूमिका थी, ठीक। उसके बाद हमारे पास क्या हो जाएंगे, हेनी, क्या हेनी रिच लेहमैन थे, ये भी एक नाम, एक नाम, ये तीन नाम हो गए। चौथे, चौथे में अदर और लोग थे लेकिन उनका नाम नहीं है, तीन मेन लोग थे ना, ये लीडर थे, ठीक, इसलिए इनका नाम आया है, इनके चेले चपाटी का नाम नहीं आया। तो ध्यान दीजिएगा, कभी आपको डिस्कवर्ड बाई पूछे तो आप ये चीज़ ध्यान दीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट हम तो बोलेंगे भैया इसको आईएमपी कर लेना, हो सकता है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाए। और तेज पढ़ाऊं नहीं, धीरे धीरे चलते हैं। देखो ये जो हमारे पास है ये क्या है, एक प्रकार का डिडक्टर लगा होता है, क्या लगा होता है, एक प्रकार का डिडक्टर लगता है। इधर हमारे पास एक लाइट सोर्स है, लाइट सोर्स मतलब यहाँ पे एक लाइट सोर्स है। ये लाइट सोर्स कैसा है स्टूडेंट, ये लाइट वैसे ही है कि जो हमने सबस्टांस अभी भी यूज किया था वही सबस्टांस यहाँ पे है। और यहाँ पे एक फिल्टर लगा होता है, जो फिल्टर क्या करता है, एक स्पेशल टाइप के लाइट को अंदर जाने देता है। अब उसके पास यहाँ पे हमारे पास एक और फिल्टर लगता है जो लाइट को ब्रेक करता है, क्या लाइट को ब्रेक करता है हमारे पास इमल्सन फिल्टर। इमल्सन फिल्टर का मतलब होता है भैया कि ये क्या करेगा, ये हमारे पास स्पेशली जो लाइट आता है उसको स्पेशल, यहाँ पे हम लोग सैंपल रखेंगे, पहले क्या रखेंगे, सैंपल रखेंगे और यहाँ पे ऑब्जेक्टिव लेंस लगा देंगे। और सैंपल पे लाइट पड़ेगा और वो वापस जाएगा। देख रहे हो ना, यहाँ पे, यहाँ पे लाइट आ रहा है और ये सैंपल पे जाएगा और सैंपल से होके वापस जाएगा और वापस कहाँ पे जाएगा भैया, हमारे पास डिटेक्टर के पास लगा जाएगा। अब डिटेक्टर पे जैसे ही मटेरियल पहुंचेगा यानी लाइट पहुंचेगा, वो पता लगा के बताएगा कि अंदर होने वाले जो सबस्टांस थे उनकी नेचर कैसी थी, उनकी कैपेसिटी कैसी थी। ठीक, इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा। मतलब कि लाइट यहाँ से चली, वो लाइट यहाँ पे हमारे पास क्या होगा, डायरेक्ट हमारे पास क्या होगा, यहाँ पे एक हम फिल्टर लगाएंगे, फिल्टर की सहायता से लाइट को नीचे जाएगा, ऑब्जेक्टिव लेंस की सहायता से कहाँ सैंपल पे पड़ेगा, जो भी इनऑर्गेनिक ऑर्गेनिक मटेरियल यहाँ पे रखे रहेंगे। उसके बाद वहां से लाइट क्या होगा, मूव करेगा, क्या रिफ्लेक्ट करेगा, ऊपर की ओर जाएगा, ऊपर जाएगा डिटेक्टर के पास, डिटेक्टर उसको पहचानेगा कि ये हमारे पास ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स किस टाइप के थे। ठीक, आगे हम लोग यहाँ पे देखते हैं प्रिंसिपल ऑफ Fluorescence Microscope कि भैया प्रिंसिपल ऑफ Fluorescence Microscope क्या होता है, इसके बारे में थोड़ा सा देखना बड़ा जरूरी होता है। सबसे कहता है कि मोस्ट से और यहाँ पे सेलुलर कंपार्टमेंट आर कलरलेस। यहाँ पे ऐसा देखा जाता है कि इनके जो सेलुलर कंपार्टमेंट्स होते हैं वो कलरलेस होते हैं, उनमें कोई भी कलर वलर नहीं होता है, यानी इनके अधिकांश जो घटक हैं बॉडी के वो कलरलेस हैं। और जो ये माइक्रोस्कोप के द्वारा, जैसे माइक्रोस्कोप होता है वैसे स्पष्ट रूप से अलग नहीं किए जा सकते, यानी इनके पार्ट जो है उनको अलग हम लोग नहीं कर सकते हैं। ठीक, एक चीज ध्यान दीजिएगा। एंड बाकी करते हैं दूसरे नंबर पे इनकी जो बेसिक यहाँ पे प्रीमिस की बात कर रहा है, Fluorescence Microscope are the stain. Stain का मतलब यहाँ पे क्या कह रहा है, सिंपल तरीके जो Fluorescence Microscope होता है का मूल आधार जो है वो रंगों के घटकों को आ, कह सकते हो पहचानना है, यानी कह सकते हो कि अलग अलग टाइप्स के कलर हो, उन कलर को सही तरीके से डिटेक्ट करने का जो कैपेसिटी होता है वो हमारे पास Fluorescence Microscope के पास होता है। यानी Fluorescence Microscope किसी भी कलर कलर कंपाउंड्स को, यानी कलर जितने भी हैं उनको सही तरीके से डिटेक्ट करने का कैपेसिटी हमारे पास इनके पास होता है, यानी जो भी डाई यानी कलर होते हैं। यहाँ पे अगले नंबर की बात करें, अगले नंबर पे क्या है कि जो फ्लोरोसेंट डाई होते हैं, डाइज मतलब स्पेशली कलर की बात कर रहा है कि फ्लोरोसेंट मटेरियल मतलब फ्लोरो सेंस स्कोपी जो है, माइक्रोस्कोपी है, वहां पे यूज करने वाले जो फ्लोरोसेंट कलर्स हैं उनको हम लोग दो नाम से जानते हैं, या फिर हम उन्हें क्या कहते हैं फ्लोरो फोर्स के नाम जानते हैं, या फिर फ्लोरोक्रोम्स के नाम जानते हैं। तो कभी भी पूछे कि भैया फ्लोरो फोर्स क्या है, ये देखो कभी पूछ सकता है एमपी बना के इसको लिख लेना, या फिर कभी ये भी पूछ सकता है कि फ्लोरोक्रोम्स क्या है, इसको भी आईएमपी बना के आप लिख सकते हो बड़े अच्छे से। ठीक, ये ऐसे हमारे पास मॉलिक्यूल्स होते हैं जो लाइट को एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी होते हैं। क्या ये ऐसे मॉलिक्यूल्स होते हैं जो किसी भी दिए गए जो तरंग है दर्ग है, यानी जो स्पेशल लाइट की वेवलेंथ होती है, क्या जनरली खासकर यूवी वेवलेंथ की बात करें, ये यूवी यूवी वेवलेंथ को अवशोषित करने का कैपेसिटी रखते हैं। यानी ये दोनों ऐसे मटेरियल होते हैं, ऐसे मॉलिक्यूल्स होते हैं जो किसी भी अल्ट्रावायलेट मॉलिक्यूल्स को, सॉरी अल्ट्रावायलेट रे को अपने अंदर एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी रखते हैं। ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा। और इसमें बोल रहा है इस पे specially short delay emit light at a longer wavelength. इनका मतलब ये है कि ये थोड़ी देर के बाद लंबी तरंग दैर्घ्य पर, यानी थोड़ी जो हमारी लंबी तरंग दैर्घ्य, बड़ी ऊंची तरंग दैर्घ्य वाली हायर वेवलेंथ वाली एनर्जी होती है, लाइट होती है, उसको कुछ समय बाद ये क्या करते हैं, उत्सर्जित कर देंगे, यानी एमिट को कर देते हैं। वहीं बात करें अगले नंबर पे, यहाँ पे कह रहा है कि यहाँ पे the delay between absorptions and emissions, ठीक, यानी कहने का मतलब यहाँ पे है कि अवशोषण और जो उत्सर्जन के बीच की जो देरी होती है, जो बीच की गैपिंग होती है, वो काफ़ी कम होती है। खासकर इनकी जो गैपिंग होती है वो नैनो सेकेंड के बीच होती है, यानी जितना टाइम ये एब्जॉर्ब क्या करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं और उतना ही टाइम में क्या करते हैं, ये बाहर की ओर निकाल देंगे। कहने का मतलब है कि यहाँ से यदि लाइट आ रहा है, यहाँ से लाइट इस पे पड़ा, तो ये नैनो सेकेंड्स के अंदर ये लाइट को ऊपर की ओर रिफ्लेक्ट कर देते हैं। क्या करते हैं, ऊपर की ओर रिफ्लेक्ट कर देते हैं। इस चीज को आप ध्यान दीजिएगा। अगले नंबर पे बात करते हैं पांचवें पे, यहाँ पे इमल्शंस की लाइट की बात कर रहा है भैया कि यहाँ पे जो फिल्टर्ड फॉर्म है, क्या है, फिल्टर्ड फॉर्म है, यानी एक चीज देखा जाता है कि जो फ्लोरोसेंट के स्थान को प्रकट करने के लिए हम लोग उत्सर्जन जो प्रकाश होता है, यानी जो इमेंशन यानी बाहर की ओर उत्सर्जित हुआ लाइट है, ठीक, वो जो लाइट है उसको हम लोग उत्तेजना यानी एक्साइटेड एक्सक्रीशन के एक्साइटेड स्टेज की बात करते हैं। एक्साइटेड स्टेज में प्रकाश को फिल्टर किया जा सकता है, यानी जो हमारे पास फ्लोरोसेंट मटेरियल है वहां पे किसी भी लाइट को चाहे कितना भी तेजी से क्यों ना आ रहा हो, हम लोग उसे आसानी से फिल्टर कर सकते हैं। ठीक, अब देखो हमारे पास और यहाँ पे प्रिंसिपल ऑफ इसकी बात करें और थोड़ा सा हमारे पास टॉपिक आ जाता है। इस टॉपिक में क्या कह रहा है, यहाँ पे यहाँ पे कह रहा है कि हमारे पास जो Fluorescence Microscope होता है उसका जो यूज होता है वो क्यों करते हैं भैया, इसके बारे में बात कर ले पहले। यूजिंग किस लिए है, यूजिंग यहाँ पे कह रहा है कि हायर, ठीक, हायर इंटेंसिटी का मतलब होता है लाइट ऑफ इल्यूमिनेट द सिंपल। इसके कहने का मतलब ये सिंपल तरीके से है कि जो Fluorescence Microscope होता है वो सैंपल को रोशन करने के लिए बहुत उत्तरदायी होता है, यानी कैसा भी सैंपल क्यों ना हो उस पर लाइट कम भी पड़ रही है, यानी लाइट माइक्रोस्कोप और कंट्रास्ट फेज माइक्रोस्कोप से भी हम यदि स्टडी नहीं कर पा रहे हैं तो यहाँ पे क्या होता है कि हम लोग फ्लोरोसेंट मटेरियल से उस सैंपल को अत्यधिक लाइट, हायर एनर्जी देते हैं, हायर लाइट देते हैं, बहुत तीव्रता से देते हैं, इसलिए वो सही तरीके से डिटेक्ट हो पाता है और उसके बारे में हम लोग जानकारी जुटा पाते हैं। इस चीज़ को आप ध्यान दीजिएगा। अगले बारे में बात करें तो हमारे पास क्या कह रहा है, कह रहा है कि ये जो हमारे पास लाइट होता है, क्या जो लाइट होता है, जो नमूने के ऊपर जो लाइट फ्लोरोसेंट की स्पीसीज होती है वो लाइट निकलती है, वहाँ पे जितने भी हायर तरंग दैर्घ्य वाले यानी हायर वेवलेंथ वाले लाइट होते हैं उनका उत्सर्जन किया जाता है, यानी इमल्सन जो होगा वो हायर वेवलेंथ वाले लाइट का ही होता है। यहाँ पे शॉर्ट टाइम वाले वेवलेंथ का कोई भी क्राइटेरिया देखने के लिए नहीं मिलता है, ये चीज ध्यान दीजिएगा। और जो इमेजेस का प्रोड्यूसिंग होती है वो बेस होता है हमारे पास सेकेंड लाइट सोर्सेज पे, यानी कह सकते हो कि आखिरकार जो हमारे पास दूसरी इमेजेस बनेगी यानी डिटेक्टर जो लगा होगा वो कैसे काम करता है भैया, तो डिटेक्टर क्या करता है, दूसरे प्रकाश स्रोत से या फ्लोरोसेंट प्रजाति यानी उसी स्पीसीज की दूसरी लाइट लगी होती है और जो वो लाइट होती है वो इमल्शन के स्पेशली वेवलेंथ पर काम करती है कि इमल्शन वेवलेंथ कितना है और उसी वेवलेंथ पे वो काम करेगी, न कि उस प्रकाश से जो मूल रूप से नमूने को रोशन करने के लिए किया जाता है। एक लाइन आपको समझ में नहीं आया जाएगा, यहाँ पे सिंपल तरीके से बात करें। अभी मैंने पिक्चर दिया कर दिखा था आपको, इस पिक्चर में आप देख रहे होंगे, देखो ये जो आपको लाइट दिख रही होगी, थोड़ा सा हम अभी दिखाएं आपको, ठीक। अब देखो यहाँ पे टू टाइप्स की लाइट लगी है ना, एक जो लाइट लगी है आपकी यहाँ पे आसमानी कलर की जा रही है और यहाँ पर से दूसरे टाइप की एक लाइट जा रही है ऊपर की ओर। क्या जा रही है? ऊपर की ओर, यानी यहाँ पे लाइट दूसरी है, यहाँ पे लाइट दूसरी है, यानी इसके कलर को हमने रिकमेंडेड किया है, तो यहाँ पे लाइट दूसरी जाती है। ऐसा नहीं समझना कि ये लाइट वहीं घूम के जाती है, ऐसा नहीं होता, क्योंकि यहाँ पे रिफ्लेक्शन या फिर एब्जॉर्बेशन की कोई भी कंडीशन नहीं होती है, केवल डिटेक्शन पावर, सॉरी डिटेक्शन पावर होता है। तो वो डिटेक्टर जो होता है वो दूसरी लाइट, यहाँ पे हमारे पास जो हमारा लेंस लगा होता है, क्या जो हमारा लेंस लगा होगा उसकी सहायता से मटेरियल ऊपर की ओर जाएगा और वहां पे हमारा डिटेक्टर क्या करेगा, उसको एब्जॉर्ब कर लेगा लाइट को, ठीक। अब पढ़ते हैं हम लोग, देखो यहाँ पे हमारे पास ये पिक्चर्स हैं, क्या ये पिक्चर्स हैं, यही हमारे पास है क्या हमारे पास हमारा Fluorescence Microscope. अब देखो Fluorescence Microscope है, यहाँ पे लाइट की बात कर रहा है, किस टाइप की मैंने बात किया ना कि लाइट हम लोग यूज करेंगे तो कैसा लाइट यूज करते हैं, यहाँ बात कर रहा है। यहाँ मरकरी आयरिक लैंप का यूज करते हैं, क्या करते हैं, मरकरी लाइट का यूज करते हैं। ये मरकरी लाइट हमारे पास क्या करता है, जितने भी यहाँ पे एक्सटेंशंस फिल्टर्स होते हैं उनके द्वारा हम लोग लाइट को क्या करते हैं, इधर निकाल लेंगे और जो बाकी लाइट होते हैं उनको एब्जॉर्ब कर लिया जाता है। उसके बाद हमारा मिरर पाया जाता है, एक हमारे पास यहाँ फिल्टर लगा होगा, फिल्टर से क्या होगा, देखो ये लाइट यहाँ पड़ा, ये लाइट पड़ा ना, ये सैंपल के ऊपर जो भी हम लोग इनऑर्गेनिक ऑर्गेनिक कंपाउंड्स रखेंगे इसके ऊपर पड़ेगा, और यहाँ से दूसरी लाइट क्या करेगी, हमारे पास इमल्शन फिल्टर होगा, ऊपर की ओर जाएगा और ऊपर की ओर ढेर सारे लाइट जाएंगे, तो इमल्शन फिल्टर क्या करेगा, वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा जो पदार्थ हैं, ये पदार्थ हैं या लाइट्स हैं या फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस हैं, उनको हम लोग यहाँ पे एब्जॉर्ब कर लेंगे और एक सिंगल लाइट को ऊपर देंगे और यहाँ पे हमारे पास डिटेक्टर लगा होगा, हम लोग आंखों से भी देख सकते हैं और हम लोग रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। तो वो डिटेक्टर क्या करेगा, उसको सही तरीके से रिकॉर्ड कर सकता है। ये हमारे पास सिस्टम लगा है, इस सिस्टम में हम सही तरीके से रिकॉर्ड कर पाते हैं, ठीक। ये बड़ा सा माइक्रोस्कोप होता है, काफ़ी भारी होता है, लाइट इसको चाहिए, एक बैटरी लगा होता है इधर, मतलब एक छोटा सा बैटरी लगा होता है। ये हमारे पास सिस्टम्स काफ़ी अच्छे सिस्टम्स होते हैं, ये शायद आपके लैब में जितने भी यूनिवर्सिटी लैब है वहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो एक बार अपने टीचर से आप पूछिए कि हाँ, यदि आप यूनिवर्सिटी से हमारे सिलेबस को देख रहे हैं तो वहाँ पे आपके लिए वहाँ मटेरियल दिया गया है कि नहीं दिया गया वो आप ही बता सकते हो। ठीक, इसको बना लीजिएगा आप। ये देखो पूरा मैकेनिज्म्स हैं, क्या क्या लगा होता है क्या नहीं लगा होता। हम इसको उल्टिया उल्टिया कर दिए हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा सा हम लाइट कम कर देते हैं, अब सब शायद आपको सही तरीके से दिख जाएगा। सबसे पहले बात करते हैं एक सिंपल बेसिस पे। सिंपल बेसिस पे इसलिए कि यहाँ पे हमको क्या दिख रहा होगा, यहाँ पे हमारा पार्ट ऑफ Fluorescence Microscope है। तो सबसे पहले हम ऊपर क्या करेंगे, सैंपल रखेंगे। सही बात है भैया, ऊपर सैंपल रख देंगे। यहाँ पे ऑब्जेक्टिव लेंस लगा होगा, ठीक। यहाँ पे हम लोग लाइट सोर्स देंगे, क्या देंगे, लाइट सोर्स देंगे। अब यहाँ पे हमारा एक फिल्टर होगा जो लाइट को फिल्ट्रेट करके ऊपर की ओर ले जाएगा। कहाँ ले जाएगा भैया, यहाँ पे हमारा एक मिरर लगा होगा, ठीक। ये भी हमारा फिल्टर क्यूब होता है, क्या होता है, फिल्टर क्यूब होता है। तो एक इमल्सन क्यूब होगा, क्या होगा, इमल्सन क्यूब होगा। सबसे पहले लाइट कहाँ जाएगी, आएगी और लाइट चली जाएगी इस साइड की ओर। यहाँ पे जो भी ऑब्जेक्ट रखा होगा उसके ऊपर जाएगी और ऑब्जेक्ट के बाद एक दूसरी लाइट इमिट होगी जो नीचे की ओर आएगी। तो यहाँ पे ढेर सारे लाइट हो सकते हैं, इधर की ओर आए तो जो इमल्सन फिल्टर होता है ढेर सारे लाइट को एब्जॉर्ब कर लेता है, जितने भी रेडिएशन होते हैं उसको एब्जॉर्ब कर लेता है, बाकी सिंगल लाइन्स को ऊपर लाएगा। यहाँ पे हम लोग कैमरा का यूज कर सकते हैं, प्रिज्म का यूज कर सकते हैं, और इन दोनों का यूज नहीं कर रहे तो लाइट हमारे पास नॉर्मली हम अपने आंखों की सहायता से इसको देख सकते हैं, ठीक। यदि अब तो कैमरा भी लग, लोग काफ़ी ज़्यादा कैमरा यूज कर रहे हैं क्योंकि बाद में रिकॉर्ड करके उनको चाहिए, उनको बाद में भी स्टडी करना है, तो एक बार हमने बना लिया तो बाद में भी उनको मटेरियल चाहिए, क्योंकि रिकॉर्डिंग एक बार हो गई तो हो गई, बार बार रिकॉर्डिंग नहीं होगा। ओके, अब देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, the working of fluorescence microscope. भैया वर्किंग कैसे करेगा इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं, थोड़ा सा देखेंगे, ज़्यादा नहीं क्योंकि आप इसको पढ़ लीजिएगा, काफ़ी लंबा हो जाएगा, ठीक, क्योंकि अभी तो नवा स्लाइड है, पंद्रह स्लाइड है, तो पचास मिनट से ज़्यादा क्लास हो जाएगा, बस थोड़ा सा हम जल्दी जल्दी इसको पढ़ा दे रहे हैं, ठीक। यहाँ पे देखना क्या है कि हमारे पास की जो लाइट ऑफ, जब लाइट्स होते हैं, खासकर हम लोग फ्लोरेसेंस में देखते हैं कि जितने भी एक्साइटेड लाइट्स होती हैं उनकी जो वेवलेंथ होती है, ठीक, और जो नॉर्मल लाइट्स होती है उसकी वेवलेंथ के बीच का जो पॉइंट्स होता है वो काफ़ी डिफरेंट होता है। तो स्पेशली जो हमारे पास Fluorescent Microscope होता है वो सारे लाइट को क्या करता है, एकत्रित करता है, यानी उसको कंसंट्रेटेड करके जो सेंट्रल पार्ट्स होता है उस पर वो लगा देता है। और जब सेंट्रल पार्ट्स पे वो लगाता है, इसलिए लगाता है कि ताकि हमारे पास जो हमारा सैंपल रखा गया है वहाँ पे सही तरीके से लाइट पड़े और उस सैंपल से लाइट जो है वो रिफ्लेक्ट होके कहाँ पे आए, हमारे डिटेक्टर के पास आए। और जैसे ही डिटेक्टर पे पास हमारे पास लाइट आएगा, डिटेक्टर उसको क्या करेगा, सही तरीके से हमारा पहचान लेगा और पहचानने के बाद हमको एक बेहतर नमूना का जो सैंपल है वो लगा के हमारे आइज़ के पास, हमारे कैमरे के पास दे देगा। और एक चीज़ ध्यान देना कि जो लाइट्स होती है वो नॉन चेंजेबल होती है, कोई भी लाइट के कोई भी चेंज होने वाला एक्टिविटी नहीं होता, यानी लाइट को हम लोग यहाँ पे चेंज नहीं कर सकते हैं। ऑब्जेक्टिव जो लेंस होते हैं वो लगातार काम यही करते हैं कि ऑब्जेक्शन को सही तरीके से बनाए रखना इनका बेस्ट काम होता है।
और फॉर्म्स की बात करें हम लोग, किसकी बात करें हम लोग, हम लोग यहाँ पे फॉर्म्स की बात करते हैं। भैया ये क्या है, देखो ये फॉर्म क्या है, फॉर्म कहता है कि जो हमारे पास Fluorescence Microscope होता है, क्या Fluorescence Microscope होता है, वो किसी प्रकार के माइक्रोस्कोप को संदर्भित करता है, यानी किसी कोई भी माइक्रोस्कोप हो उसके जैसा काम करता है। जो एक सिंपल छवि जो होती है, एक सिंपल इमेजेज होती है, एक सिंपल इमेज को उत्पन्न करने के लिए जो फ्लोरोसेंट, यहाँ पे फ्लोरोसेंस का उपयोग करते हैं, यानी फ्लोरोसेंट Fluorescence Microscope में हम लोग इमेजेस को सही तरीके से प्रोड्यूस करने के लिए फ्लोरोसेंस का यूज करते हैं। और चाहे वो किसी भी एपी Fluorescence Microscope में, कैसे जिस प्रकार से हम लोग एपी Fluorescence Microscope में करते हैं वैसे ही हम लोग फ्लोरोसेंस में भी यही काम करते हैं। ये चीज़ आप याद रखना। इनको सेट करना काफ़ी सिंपल होता है, जैसे हम लोग लाइट माइक्रोस्कोप को सेट आउट करते हैं वैसे इनको भी काफ़ी अच्छे सेट, सेट आउट कर सकते हो। जैसे हम लोग सबसे ईजिली जो हमारे पास माइक्रोस्कोप सेट होता है वो हमारा होता है यही कौन सा, हमारे पास Fluorescent Microscope. सबसे जो हायर माइक्रोस्कोप होता है वो होता है इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, उसको मुश्किल होता है थोड़ा सा, और उसके साथ साथ जो फेज कंट्रास्ट है वो तो और बगैती करता है, बहुत ज़्यादा टाइम लेता है वो, ठीक, उसके चक्कर में ना पड़ना। तो इनकी डिजाइनिंग जो होती है वो काफ़ी हायर होती है, इनकी जो डिजाइनिंग होती है उनका सिलेक्शन जो होता है वो काफ़ी हायर होता है। और लेकिन एक चीज़ ध्यान देना, इनको बैलेंस करना उतना ही इंपॉर्टेंट है, इनका सेट आउट करना उतना ही इंपॉर्टेंट है, ठीक। बस इनकी डिजाइनिंग थोड़ा थोड़ा ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता है। और ये जो माइक्रोस्कोप होते हैं वो कंफर्टेबल होते हैं, क्या होते हैं, कंफर्टेबल होते हैं, किसके बेसिस पे, हायर रेजोल्यूशन प्रोड्यूस करने के लिए। यानी इनके लिए इनके जो मटेरियल्स होते हैं, जो सिंपल्स होते हैं, उनको हम लोग हायर रेंज में, कितने हायर रेंज में काफ़ी अच्छा यूज कर सकते हैं और फ्लोरोसेंट मटेरियल को वहाँ से प्रोड्यूस करा सकते हैं। और यहाँ पे ऑप्टिकल सेंसेनिंग लगी होती है और उसी ऑप्टिकल सेंसेनिंग को हम लोग हायर रेजोल्यूशन में यूज करते हैं। यानी कह सकते हो, कभी आपसे पूछे कि ऑप्टिकल सेंसेनिंग क्या है, तो ऑप्टिकल सेंसेनिंग Fluorescent Microscope में यूज किए जाने वाला एक पदार्थ है, यानी एक पार्ट्स है जो इमेजेस को हायर क्वालिटी में प्रोड्यूस करके हमको देता है, ठीक। आगे देखो स्टूडेंट, यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट और कुछ टॉपिक हमारे पास आ जाएंगे। यहाँ पे क्या कहने की बात कर रहा है, कहने की बात कर रहा है कि मोस्ट जो फ्लोरोसेंस होते हैं उनका जो यूज होता है वो लोग हम लोग कैसे करते हैं, यहाँ पे एपी Fluorescence Microscope के रूप में करते हैं। क्या करते हैं, एपी Fluorescence Microscope के रूप में करते हैं। ये भैया एपी Fluorescence Microscope के रूप में होती है, ठीक। जहां पे हम लोग क्या करते हैं, जो फ्लोरोसेंस मटेरियल होता है उसको एक्साइटेड करते हैं, एक्साइटेड करते हैं, जैसे एक्साइटेड करते हैं वहां पे वो लाइट को इमिट करने लगता है, बाहर इमिट करता है और एक सिंगल रूट की लाइट को वहां पे बाहर क्यों लगाता है, निकालता है। वही लाइट हम लोग सैंपल के ऊपर डालेंगे और सैंपल उसको बाद में डिटेक्टर के ऊपर दे देगा, जैसे मैंने बताया था। अब बात करते हैं इसके घटक के फॉर्म में। घटक में हमारे पास tropical components of fluorescence microscope और क्या है। सबसे पहले घटक की बात करते हैं। नंबर फर्स्ट हमारे पास क्या आएगा इसके बारे में देखें, यानी हमारे पास इस माइक्रोस्कोप को सही तरीके से चलाने के लिए लैब में हमको क्या क्या चाहिए या हमारे पास क्या क्या होना चाहिए, इसके बारे में जानकारी लेना है। सबसे पहले बात करते हैं जो हमारे पास फ्लोरोसेंस मटेरियल होने चाहिए, क्या जो फ्लोरोसेंट डाइज होते हैं उनको होने, यानी फ्लोरो, और यहाँ पे पोर्स होने चाहिए, यानी फ्लोरोफोर्स होने चाहिए या फिर फ्लोरो क्रोम्स होने चाहिए, तो फ्लोरोक्रोम्स को क्रोम को भी रख सकते हो या फिर यहाँ पे फ्लोरो फोर्स को भी रख सकते हो। ये दोनों मटेरियल लैब में आपको होने चाहिए, तभी जाके आप मटेरियल सही तरीके से फ्लोरोसेंट मटेरियल को काम करा सकते हो। उसके बाद जस्ट आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि जो फ्लोरोफोर्स होते हैं वो क्या करते हैं, फ्लोरोसेंट केमिकल कंपाउंड्स होते हैं और re-emit light open light excretions. क्या ना कि ये कैन यानी ये कभी भी ऐसे मटेरियल होते हैं जो लाइट को एब्जॉर्ब तो करते हैं, क्या करते हैं, लाइट को एब्जॉर्ब, यानी क्या कह सकते हो कि फ्लोरोसेंट जो होता है, क्या फ्लोरोसेंट के अंदर यूज किए जाने वाला जो फ्लोरोफोर्स कंपाउंड्स होता है, एक रासायनिक यौगिक होता है जो प्रकाश को उत्सर्जित, मतलब बाहर की ओर जो इमिशंस लाइट हैं उनको उत्सर्जित करता है। क्या करता है, उत्सर्जित करता है, यानी can re-emit light open light excretion की बात कर रहा है भैया। उनको हम लोग ले लेंगे, जैसे हम लोग अंदर लेते हैं तो वो क्या करते हैं, रीइमिट करते हैं, यानी लाइट को एब्जॉर्ब करके तुरंत वो लाइट को बाहर की ओर निकाल देंगे। आगे कह रहा है, कह रहा है यहाँ पे कि जो हमारे पास फ्लोरोसेंट, क्या कह रहा है, फ्लोरोसेंट जो ट्रॉपिकल कंटेनर बात कर रहा है यहाँ पे, combinate atomic group. Atomic group का मतलब यहाँ पे क्या है कि हमारे पास सिंपल तरीके से जो, जो कि फ्लोरोसेंट हैं, क्या है, जो फ्लोरोसेंट होते हैं उनमें यूज किया जाना जो फ्लोरोफॉर्म है वो आमतौर पर कई और ढेर सारे, क्या कई ढेर सारे मॉलिक्यूल्स होते हैं उनसे वो एक श्रृंखलाओं में बंधे होते हैं, क्या बंधे होते हैं। और ये स्पेशली कैसे होते हैं, वो प्लेनर कंपाउंड्स हो सकते हैं, वो साइक्लिक कंपाउंड्स हो सकते हैं, एंड उनमें हमेशा देखने को मिलता है क्या, पाई बॉन्ड्स देखने के लिए मिल सकते हैं। तो देखो एक बार ये भी क्वेश्चन ससुरा पता नहीं कहाँ से पूछ दिया था कि बताओ भैया कि जो फ्लोरोसेंट, फ्लोरोसेंट के अंदर यूज करना जो फ्लोरोफॉर्म्स होता है, ठीक, या फ्लोरोफोर्स होता है, फ्लोरोसेंट के अंदर किस प्रकार के बॉन्ड पाए जाते हैं, तो भैया वहाँ पाई बॉन्ड्स ज़्यादा पाए जाते हैं, यानी ज़्यादा स्टेबिलिटी किसकी होती है, पाई बॉन्ड्स की वहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है। यानी यहाँ पे पाई बॉन्ड्स हमेशा आपको देखने के लिए मिल जाएगा, क्या मिलेगा, पाई बॉन्ड्स देखने के लिए मिल जाएगा। अब बात करते हैं यहाँ पे फ्लोरोसेंट, जितने भी फ्लोरोसेंट हैं उनको जब हम लोग स्टैंडिंग करते हैं, यानी अधिकांश जो फ्लोरोसेंट होते हैं उनको जब हम लोग स्टैंडिंग करते हैं तो किस लिए किया जाता है, सबसे देखो और रहा है कि कई, यानी मैं मतलब कई फ्लोरोसेंट स्टैंडिंग के अंदर हम लोग यहाँ पे design for the range of biological molecules, यानी सिंपल तरीके से बात कर रहा है कि जो ढेर सारे फ्लोरोसेंट होते हैं वो हमारे पास ऐसे इमेज बनाते हैं जो जैविक मॉलिक्यूल के श्रृंखलाओं के लिए डिजाइन किए जाते हैं। यानी जैविक मॉलिक्यूल श्रृंखलाओं के लिए, यानी कोई भी बायोलॉजिकली कंपोनेंट्स हैं उनको हम लोग स्टडी कैसे करें, उनके बारे में जाने कैसे, क्योंकि वो इनऑर्गेनिक ऑर्गेनिक दोनों हो सकता है। इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को कैसे चेकआउट करते हैं, इसके लिए इनको काफ़ी अच्छे तरीके से डिजाइन दिए जाते हैं। और इनमें से कुछ जो छोटे मॉलिक्यूल्स होते हैं, जो माइक्रो मॉलिक्यूल्स होते हैं, ठीक, और इनके साथ साथ यहाँ पे हायर मॉलिक्यूल्स के रेंज को फ्लोरोसेंट के अंदर हम लोग लगाते हैं और यहाँ पे क्या करते हैं, ये नॉर्मल हमारे जो बॉडी के यानी हमारे जो बायोलॉजिकली मॉलिक्यूल्स होते हैं उन बायोलॉजिकली मॉलिक्यूल्स के साथ मिल जाते हैं और मिलने के बाद ये कुछ एग्जाम्पल सेट आउट करते हैं। एग्जाम्पल को थोड़ा दिखा रहा हूँ कि मेजर एग्जाम्पल, सबसे बढ़िया एग्जाम्पल यहाँ पे क्या कह रहा है कि हमारे पास न्यूक्लिक एसिड स्टेनिंग, हम लोग क्या करें अपने अंदर, अपने बॉडी के अंदर जो न्यूक्लिक एसिड्स होते हैं उनकी स्टेनिंग करते हैं, यानी न्यूक्लिक एसिड के केमिकल कंपोजिशंस को चेकआउट करने के लिए हम लोग यहाँ पे फ्लोरोसेंट मटेरियल का यूज कर सकते हैं। उसके बाद हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे D A P I, D P I को भी हम लोग सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हैरेज को भी देख सकते हैं। एंड उसके साथ साथ हम लोग क्या सकते हैं यहाँ पे सबसे बढ़िया चीज है actin fibres. Actin fibres in mammalian cells, यानी हमारे जो मैमेलिया होते हैं, मैमेलिया के अंदर जो एक्टिन सेल्स होते हैं उनको भी सही तरीके से चेकआउट करने के लिए, उनको सही तरीके से देखने के लिए, उनके मालिक्यूल्स को, उनके मालिक्यूल्स को रेंज को सही तरीके से देखने के लिए हम लोग लगातार इनको यूज करते हैं। इसको यहाँ पे फ्लोरो, यहाँ पे सबसे बढ़िया क्या कर रहा है, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, फ्लोरोफोर्स मटेरियल को या फिर फ्लोरोक्रोम्स मटेरियल को। ओके, इस चीज को आप ध्यान दीजिएगा। और यहाँ पे सबसे बड़ी चीज है कि लाइट सोर्सेस की बात करें, किसकी बात करें, लाइट सोर्सेस की बात करते हैं तो लाइट सोर्सेस में हम लोग क्या रखेंगे, देखो लाइट सोर्स मैंने बताया यहाँ मरकरी होना चाहिए, क्या होना चाहिए, मरकरी होना चाहिए। तो सबसे पहले कहा कह रहा है कि यहाँ पे हमको मिलता क्या है कि four types, four many types of light sources, यानी हम लोग चार प्रकार के लाइट सोर्स लगा सकते हैं। ऐसा कम, ये कंपलसरी नहीं है कि आप लोग एक ही लाइट लगा सकते हो, एक ही प्रकार की लाइट मिलेगी तब फ्लोरोसेंट कंपाउंड को सही तरीके से चेकआउट करेगा, ऐसा नहीं है। फ्लोरोसेंट माइक्रोस्कोप के लिए चार लाइट होनी चाहिए, चार लाइट में से कोई एक काम, काम रहेगा तो चल जाएगा। सबसे बढ़िया लाइट क्या कह रहा है यहाँ पे इंक्लूडेड जेनॉन, ठीक, हम लोग क्या करते हैं भैया यहाँ पे जेनॉन का यूज करते हैं, ठीक। ये देखो जेनॉन का यूज तो हम लोग कर सकते हैं, क्या करते हैं, जेनॉन का यूज कर सकते हैं, ठीक। And xenon lamp, xenon lamp की यूज करेंगे या फिर हम लोग मरकरी वेपर लैंप यूज करते हैं, क्या करते हैं, मरकरी वेपर लैंप यूज करते हैं। और ये दोनों नहीं मिला तो हमको क्या मिल जाएगा, हमको लेजर लाइट मिल जाएगी, क्या मिल जाएगी, लेजर लाइट मिल जाएगी। और लेजर लाइट भी नहीं मिला तो हमारे पास हायर पावर की जो एलईडी होती है, क्या हायर कैपेसिटी की जो एलईडी लाइट्स होती है, हम लोग ना मिलने पे सबसे सस्ती जो होती है वो एलईडी लाइट्स होती है। हम लोग सबसे सस्ती एलईडी लाइट को यूज कर सकते हैं, जो आप आ रहे हमारे घर स्टूडियो में तो ढेर सारा लगा है, आपके घर भी लगा हुआ है एलईडी लाइट। तो आप सोचो कि आपके जेनॉन जो है वो भी ना मिले और जो मरकरी वो भी ना मिले और लेजर लाइट भी ना मिले, तो आप घर वाले अपने हायर पावर की जो एलईडी लाइट्स हैं उनको उखाड़ लाना और हमारा फ्लोरोसेंट जो माइक्रोस्कोप है वो चालू हो जाएगा, ठीक। यूनिवर्सिटी का चोरी नहीं करना है, ठीक। आगे बात करता है भैया, यहाँ पे लेजर का उपयोग ज़्यादातर क्यों करते हैं इसकी बात कर लें कि लेजर का जो उपयोग होता है वो हम लोग कॉम्प्लेक्स, यानी कह रहा है कि laser are mostly use for complex fluorescent microscopic techniques, यानी कहने का मतलब है कि जो लेजर का उपयोग करते हैं वो ज़्यादातर जो हमारे जटिल माइक्रोस्कोप, जटिल फ्लोटो फ्लोरोसेंट माइक्रोस्कोपी तकनीक में किया जाता है, यानी नॉर्मल हम लोग कॉलेज वॉलेज में नहीं करते, क्योंकि लेजर का उपयोग करना घातक हो सकता है हमारे सेल्स के लिए। हम लोग यदि सही तरीके से उसको देखना नहीं आ सकता, हम लोग उसको बैलेंस नहीं कर सकते, तो काफ़ी प्रॉब्लम हो सकती है बिना ट्रेनिंग का। तो ट्रेनिंग में हम लोग हर समय क्या करेंगे, एलईडी लाइट लगाएंगे। गुरु जी से कह देना कि सर हम अभी ट्रेनिंग सेशंस में हैं, हमको इसमें एलईडी ही चाहिए, ठीक, या मरकरी लगा लेना, दोनों सही है, ठीक। और इसके साथ साथ क्या कह रहा है, will xenon lamp, xenon lamp का भी यूज कर सकते हैं, जबकि जो जेनान लैंप है या फिर हमारे पास मरकरी लैंप है या फिर हमारे पास यहाँ पे एलईडी है, ठीक, एलईडी का भी यूज कर सकते हैं, या फिर डाइक्रोनिक या क्रोइक जो हमारे पास लेंस होता है या फिल्टर होता है या स्क्रेशन फिल्टर्स हैं, हम लोग उसकी सहायता से काफ़ी अच्छे तरीके से यूज कर सकते हैं। वह वाइल्ड फील्ड हमारे पास जो एपी Fluorescence Microscope होते हैं उनमें हम लोग यूज करते हैं, यानी जो हायर कैपेसिटी के फ्लोरोसेंट माइक्रोस्कोप होते हैं उनमें हम लोग लेजर का यूज करते हैं, और जो लोअर हमारे पास मटेरियल होते हैं या लोअर माइक्रोस्कोप होते हैं जिसको एपी Fluorescence Microscope कहते हैं, उनमें हम लोग लैंप, जेनान लैंप या फिर मरकरी लैंप या फिर एलईडी लैंप का यूज करते हैं। तो कभी भैया पूछेगा तो बता दीजिएगा, दिक्कत नहीं खाने का, ठीक। अपन को मैंने पढ़ा दिया है कि भैया चार टाइप के लाइट, लाइट यूज कर, किया जा सकता है सोर्सेज के फॉर्म में। पहला, हम लोग लेजर कब यूज करेंगे, जब हमारे पास ज़्यादा बढ़िया वाला मटेरियल यानी ज़्यादा हायर कैपेसिटी का हमारे पास फ्लोरोसेंट मटेरियल हो तब, या फिर हम लोग नॉर्मल स्टेज में क्या करेंगे, यहाँ पे डाइक्रोइक जो हमारे पास फिल्टर्ड पावर्स है उसकी कैपेसिटी के द्वारा हम लोग xenon lamp, mercury lamp and LED lamp की यूज कर लेंगे, और वहाँ पे हम लोग एपी Fluorescence Microscope के अंदर इसी वाइल्ड फील्ड का यूज किया जाता है। उसके बाद यहाँ पे स्केशन फिल्टर की बात करें भैया, जो हमारे पास स्केशन, जो हमारे पास यहाँ पे क्या है, हमारे पास अगला फिल्टर काम करेगा, तो ये हमारे पास एक्सट्रैक्टर होता है, ये करता है ट्रॉपिकली हमारे पास ये बॉन्ड पास फिल्टर होता है, ठीक। बॉन्ड पास फिल्टर का मतलब क्या है, सबसे सिंपल तरीके से ये एक्साइटर जो होता है, क्या ये जो जितने भी एक्साइटर हैं, क्या ये जो एक्साइटर होते हैं वो आमतौर पे एक बैंड पास फिल्टर होते हैं। बैंड पास फिल्टर क्या है, बैंड पास फिल्टर ये कम काम करते हैं क्या है, जो केवल फ्लोरो क्या करते हैं, फ्लोरोफोर्स द्वारा जितने भी एब्जॉर्ब लाइट्स होते हैं या एब्जॉर्ब वेवलेंथ होते हैं उनको पास करता है। सिंपल समझना, ये बैंड पास फिल्टर होते हैं। एक लाइन याद रखना, ये बैंड पास फिल्टर होते हैं। कौन, हमारे पास एक्साइटर की बात कर रहा है, यानी जितने भी एक्साइटर होते हैं वो स्पेशली बैंड पास फिल्टर होते हैं, जो करते क्या, पास करते हैं किसको, pass only the wavelength absorb by the fluorophores द्वारा, यानी फ्लोरोफोर्स द्वारा जितने भी लाइट्स होते हैं उनको जो बाहर यानी वेवलेंथ होती है उनको बाहर केवल पास आउट करने के लिए एक्साइटर फिल्टर का यूज किया जाता है। ये चीज आप याद रखिएगा, ठीक। और इसमें क्या करता है, ये मैक्सिमम की बात कर रहा है, मिनिमम की बात करेगा, मिनिमम मिनिमाइज करता है किसके, जितने भी हमारे पास यहाँ पे एक्साइटर को ऊपर की ओर एक्सेंटेंस की बात कर रहा है, अदर सोर्सेस फ्लोरोसेंस एंड यहाँ पे ब्लॉकिंग, यानी एक समय से एक देखा जाए तो क्या करेगा भैया, ये और काम करता क्या है कि हमारे पास फ्लोरोसेंस या अन्य स्रोत से जो लाइट आती है उसको ये कम करता है, अवरुद्ध कर देता है। अवरुद्ध करने के बाद जो डाइक्रोइक, क्या डाइक्रोइक जो हमारे पास मिरर लगा होता है, डाइक्रोइक मिरर द्वारा सारे लाइट को क्या करता है वो रोक लेगा। क्या करेगा, रोक लेता है। रोकने के बाद एक पतली सी सटीक जो लाइट्स होती है फिल्टर की वो ऊपर की ओर निकाल कर, ऊपर की ओर चुनिंदा लाइट्स को ऊपर की ओर निकाल देगा। कहाँ पे, डिटेक्टर के ऊपर। ये चीज ध्यान देना। और उस यहाँ पे कह रहा है डाई क्रोइक मिरर की बात करें तो डाइक्रोइक जो मिरर होता है वो भी क्या करता है, ये भी डाइक्रोइक फिल्टर जो काम करते हैं, ये थिन फिल्म लेयर होती है, यानी पतली सी लेयर होती है। और भैया बात करें इनका जो यूज किया जाता है वो केवल किस लिए करते हैं, केवल सटीक जो रंग होते हैं, जो स्पेशल कलर्स होते हैं उनको फिल्ट्रेट करने के लिए लगाया जाता है, और जो बाकी जो रंग होते हैं उनको बाहर की ओर निकाल दिया जाता है। ये चीज ध्यान देना। और ये स्पेशल लाइट यानी selective pass lights of small range of colour will reflecting the other light, यानी ये क्या करते हैं, जितने भी हमारे क्या होते हैं सेलेक्टिव पास ऑफ लाइट्स होते हैं, यानी सेलेक्टिव लाइट्स होते हैं, चुनिंदा लाइट्स होते हैं, उनको पारित करते हैं और मतलब बाहर की ओर भेज देते हैं, पास कर देते हैं, और बाकी जो लाइट्स होते हैं उनको अपने अंदर ये एब्जॉर्ब कर लेते हैं। इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा। और यहाँ पे हमारे पास इमल्शन फिल्टर होता है भैया, ये क्या करेगा, इसका भी काम बड़ा अजीब है। क्या इमल्शन फिल्टर का बड़ा काम अजीब है, ये केवल लाइट को बाहर की ओर निकालता रहता है। क्या करता है, बाहर की ओर निकालता रहता है। ये इमिटर की बात कर रहा है भैया, ये इमल्शन फिल्टर का मतलब होता है इमिटर, इमिटर का मतलब होता है इमिट करने वाला, बाहर की ओर छोड़ने वाला। क्या, बाहर की ओर छोड़ने वाला। तो emitter is a typical and band pass filter. ये भी कैसा है, ये भी बैंड पास फिल्टर होता है जो केवल फ्लोरो फ्लोरोफोर जो होता है, क्या फ्लोरोफोर होता है, फ्लोरोफोर द्वारा जितने भी लाइट्स होते हैं उनके वेवलेंथ को ये पास आउट करता है। क्या करता है, पास आउट करता है, जो इनके बैंड पास में आते हैं, यानी कि इनके बैंड में जो आएंगे, इनके वेवलेंथ में जो आएंगे वो उनको पास आउट करेगा, या फिर उनसे जो हाइयर होते हैं, जो लोअर्स होते हैं, उनको वह क्या करता है, उनको पास होने नहीं देता है, उनको बाहर कहीं ना कहीं रोक देता है। ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा। और इस फिल्टर का हम लोग यूज इसीलिए करते हैं ताकि हमारा सिस्टम सही तरीके से चल सके, ठीक। अब ये करता है बाई ब्लॉकिंग, जितने भी हमारे एडवांटेज मटेरियल्स हैं, एडवांटेज इसकी एक्सक्रीशन एनर्जीज होती हैं, चाहे ईवी हो चाहे हमारे पास इंफ्रारेड हो, उनको हम लोग क्या करते हैं, एब्जॉर्ब कर लेते हैं, बाहर की ओर निकाल देगा। और बाहर की ओर यानी अंदर की ओर हम क्या लगाएंगे, स्पेशली सैंपल के ऊपर हम लोग system auto fluorescent optical filters लगाते हैं, और वहां से हमारे पास जितने भी बैकग्राउंड्स होते हैं किसी भी इमेजेज के, हम लोग उसको थोड़ा सा डार्क कर देते हैं और जो हमारा इमेज होता है वो थोड़ा सा कलर में ऊपर की ओर अच्छे से उखड़ के आ जाएगा। ठीक, अब देखो यहाँ पे हमारे पास क्या आता है, एप्लीकेशंस की बात करें भैया, एप्लीकेशंस में हम लोग किसको यूज करेंगे, इनका जो स्ट्रक्चर्स होता है वो काफ़ी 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 सिंपल स्ट्रक्चर्स होता है और ये फिक्स्ड होते हैं, इसलिए इनको, इनका जो स्ट्रक्चर्स है वो फिक्स होने के वजह से ही हम लोग काफ़ी अच्छे तरीके से इसको कम समय में स्टेबल कर सकते हैं। और सबसे बड़ी चीज़ है कि ये लाइव बायोलॉजिकली सिंपल को दिखा सकता है, यानी ये इनके अंदर यूज किए जाने वाले मटेरियल हैं या यूज किए जाने वाले जो मटेरियल हैं वो कभी मरते नहीं हैं। यानी हम लोग लाइव जो कभी जिंदे जिंदा सेल देखना चाहें, लिविंग सेल देखना चाहें, तो हम लोग लिविंग सेल भी इनके द्वारा दिखा सकते हैं, यानी देख सकते हैं। ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा। ठीक, लिविंग सेल को भी यहाँ से देखा जा सकता है। आगे कह रहा है Fluorescent Microscope common tool of today life science research, यानी आज के रिसर्च में देखा जाए, आज के रिसर्च सेंटर में देखा जाए तो साइंस के यूजिंग में जो साइंस के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए काफ़ी स्टेबल हो चुका है हमारा ये Fluorescence Microscope. ये मल्टी कलर स्टेनिंग, ठीक, ये अलाउ करता है यूज ऑफ मल्टी कलर, यानी एक सेल को हम लोग अलग अलग कलर से यूज कर सकते हैं, ये अलाउ करता है, यानी ये दिखा सकता है। ठीक, आगे बात करते हैं ये, ये लेबलिंग स्ट्रक्चर्स, यानी काफ़ी डिटेल स्ट्रक्चर दिखाता है किसके सेल को, और ये किसी भी फिजियोलॉजी सेल के किसी भी फिजियोलॉजिकल स्टेट को डाइहेंस नहीं होता, उसको मेंटेनेंस करके रखता है, यानी सेल की जो एक्टिविटी है उसको वो सही तरीके से क्या करेगा, स्थिर रखता है, उसको तोड़ने का काम नहीं करता है। तो मतलब समझ में आना चाहिए इसके एप्लीकेशन बस चार ही है सिंपल तरीके से। पहला क्या है, ये फिक्स्ड स्ट्रक्चर दिखा जाता है, दूसरा ये लिविंग बायोलॉजिकल सिंपल को दिखा सकता है, एंड तीसरा क्या है, आज हम लोग लाइफ में, आज टुडे साइंस लाइफ में रिसर्च में काफ़ी ज़्यादा यूज कर रहे हैं। और चौथे पॉइंट्स में हम दिखा सकते हो कि जब हम लोग Fluorescence Microscope जब करते हैं तो यहाँ पे मल्टी कलर यूज कर सकते हैं, एंड इसके साथ साथ हमारे बायोलॉजिकली सेल का, मतलब बायोलॉजिकल सेल का जितने भी फिजियोलॉजिकल कंडीशंस हैं या फिजियोलॉजिकल स्टेट है वो कभी भी ख़राब नहीं होगा, उसको मेंटेनेंस करके हम लोग सही तरीके से स्टडी कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले क्लास में लेके आपके लिए नेक्स्ट टॉपिक, तब तक के लिए आप वेट करिए थोड़ा सा, लेके अगले बैक्टीरिया और बाकी सीरीज को मिलेंगे नेक्स्ट यूनिट में। तब तक के लिए जय हिंद।